जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम बाबा रामदास और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari. तो साहब आज का समाचार ये है कि पहलवान जी लोगों को ना बहुत बुरी तरह फंसा दिया है और ये जो धरना है ये आज उसको चौदह दिन हो गए बताएं, दो हफ्ते से बेचारे हमारे पहलवान वहां धरने पे पड़े पड़े सूख रहे हैं। जैसे कपड़ा धो के टांग देते हैं ना कि सूख जाएगा, हमारे पहलवान जी लोगों को धरने पे टांग दिया है, अब सूख रहे हैं वहां पड़े पड़े, कोई सुध लेने नहीं आ रहा। और कल खाप पंचायतों की बैठक हुई थी, उसने बोला जी हम जाएंगे। टिकैत साहब आए थे, न्यू कह गए भाई चार लाख ट्रैक्टर और पच्चीस लाख किसान, वो ट्रैक्टर कहीं भाड़े पे नहीं ले आए थे, यहीं हैं। अच्छा जी, तो अब समाचार ये है कि ये जो धरना है ना पहलवानों का, ये बन गया इनके गले की फांस और धीरे धीरे सब लोगों ने इस धरने से किनारा कर लिया। अब धरने को समर्थन के नाम पे सिर्फ इतना रह गया है कि एक आधा कोई ट्वीट कर देता है, वो जिसे मैटर का कुछ नहीं मालूम, उसको ये नहीं पता कि वो कर क्या रहा है, बस इतना बोल देता है पहलवानों को न्याय मिलना चाहिए। तो साहब अगर आप इसको समर्थन कहते हैं ना, तो मैं तो मैं भी कह रहा हूं पहलवानों को न्याय मिलना चाहिए। तो भैया बात यह है कि समर्थन के नाम पे खाली ट्वीट हो रहे हैं और सबसे पहले तो कन्नी काट ली है कांग्रेस पार्टी और भूपेंद्र हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा ने। उसके बाद न्यू बोले भाई किसान समर्थन करेंगे। आज एक बहुत बड़ा कूच होने की बात चल रही थी, हमने तो कोई कूच होता देखा नहीं। पीछे बड़ी हमने खबर सी आई थी कि जाम कर देंगे, सारे रोड जाम कर देंगे, चार लाख ट्रैक्टर आओगे। भाई हमने तो एक ट्रैक्टर नहीं देखा रोड पे चलता। तो बात यह है कि ये इस धरने से आखिर किनारा क्यों कर रहे हैं सभी राजनेता? और सभी राजनेता देखो मैटर नहीं करते, इसमें सिर्फ एक पार्टी मैटर कर रही थी, हरियाणा कांग्रेस। तो हरियाणा कांग्रेस ने इस मुद्दे से कन्नी काट ली है, अपने आप को दूर कर लिया है। उसका कारण यह है साहब कि इस मुद्दे से बहुत ज्यादा बदनामी हुई है। ये मैं आपको गांव की जमीन की एकदम जमीनी खबर बता रहा हूं कि गांव गिरांव देहात में लोग इस मुद्दे से बहुत ज्यादा खफा हैं। पहला कारण तो यह है कि लोगों को सारी हकीकत पता है, असल में क्या हुआ है और ये क्या कहानी है और ये राजनीतिक आंदोलन क्यों चल रहा है, लोगों को ये खबर पता है। और लोग इस बात से नाराज हैं कि आपने हमारे समाज की एक हजार बेटियों को कलंकित कर दिया। आप अपनी राजनीतिक लड़ाई लड़ रहे हो और उसमें हमारी बेटियों को, छोटी-छोटी बच्चियों को, मतलब हमारी तेरह साल तक की मासूम बच्चियों को आपने अपने राजनीतिक लड़ाई का हथियार बना लिया, उनको बदनाम करके रख दिया। इस बात की चर्चा हरियाणा के गांव-गांव में, और हरियाणा के लोग बहुत अच्छी तरह समझ रहे हैं कि ये आरोप लगाने वालियां सफेद झूठ बोल रही हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। इस बात को हरियाणा का बच्चा बच्चा समझ रहा है। आज से एक हफ्ता पहले से वो तमाम फोटोग्राफ्स वायरल हो रहे हैं जिसमें इन्होंने नेताजी के साथ हंस हंस के, दांतरे पाड़ पाड़ के, लिपट चिपट के फोटो खिंचा रखे हैं सार्वजनिक मंचों पे। उनसे सम्मान प्राप्त करते हुए, मेडल प्राप्त करते हुए, पगड़ी पहनते हुए, गले में माला डलवाते हुए मंच से हजारों फोटो आ गए जिसमें ये बहुत खुशी खुशी उनसे लिपट चिपट के फोटो खिंचा रही हैं और खुश हैं। तो सब एक आदमी जो आपको इस कदर पिछले बारह साल से आपका मतलब परेशान कर रहा है, ऐसे आदमी से आप चिपट के फोटो नहीं खिंचाते। आपकी बॉडी लैंग्वेज बता देती है कि उस आदमी का आपके प्रति और आपका उसके प्रति व्यवहार क्या है, आप किस भावना से उसके साथ खड़े हो। और आप तो एकदम खुश खुश, मतलब बहुत सारी ऐसी फोटोग्राफ्स आई, साक्षी के ब्याह की फोटो आई जिसमें उसने शादी में अपने, अपनी शादी में नेताजी को इनवाइट कर रखा है। तो इससे हरियाणा के समाज को एक बात स्पष्ट हो गई जी, ऐसी कोई बात नहीं है। द-, जिस दिन उन्होंने पहली बार धरना दिया था उससे मात्र पंद्रह दिन पहले तक ये नेताजी के शान में, उनके सम्मान में, उनकी बड़ाइयां करते नहीं थकते थे, उनकी शान में कसीदे पड़ रहे थे।
कॉमनवेल्थ गेम्स की बीसियों क्लिपिंग आ गई जहां मेडल लेके हर लड़की नेताजी को और फेडरेशन को बधाइयां दे रही है कि ये तो अगर हिंदुस्तान में कुश्ती का स्टैंडर्ड इतना ज्यादा बढ़ गया तो ये सिर्फ और सिर्फ हमारी फेडरेशन की उपलब्धि है। फेडरेशन ने बहुत जबरदस्त काम किया है, इसलिए भारत की कुश्ती इतनी ऊपर आ रही है। इसके एक नहीं बीस वीडियो आ गए। तो साक्षी ने और विनेश ने सफाई दी, वो तो जी हम मजबूरी में बोल लिया करते थे। अरे भाई कहीं नहीं, तुम्हारे उसने तमंचा तुम्हारे सिर से सटा के जो है ये वीडियो बुलवा रखी, ये तुम्हारे दिल के उद्गार थे। और एक बात बता दूं, आप टीआरपी के लिए, आप पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए मंच से माइक पे पत्रकार के सामने कुछ भी बोल दीजिए, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। आपको टीवी पे टीआरपी मिल सकती है, पर समाज हर सच्चाई को जानता है और समाज आपकी सच्चाई को जान चुका है और समाज ये भी जान चुका है कि आपने अपनी तुच्छ राजनीतिक लड़ाई के लिए, अपनी राजनीतिक लिप्सा के लिए, आपने अपनी निजी महत्वाकांक्षाओं के लिए हरियाणा की एक हजार बेटियों को मोहरा बनाया। इससे हरियाणा का समाज बहुत नाराज है, बहुत ज्यादा नाराज है आपसे और भूपेंद्र हुड्डा साहब से। और ये बात भूपेंद्र हुड्डा साहब को पता चल गई। और ये राजनेता तो बहुत चालाक होते हैं, ये तो पब्लिक की नाराजगी, वोटर की नाराजगी को एक सेकंड में भांप लेते हैं। तो सब उन्होंने किनारा कर लिया और वो इनको जंतर मंतर पे सूखता हुआ छोड़ के भग गए। किसान नेता आए, उन्होंने भी इनको लॉलीपॉप दे दिया इनके मुंह में और जाओ जी। इन्होंने एक बयान जारी किया, सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि बस आपकी याचिका पे हमने निस्तारण कर दिया, ये हमारे पास मत आना, ये कोई दिक्कत है तो दिल्ली पुलिस जांच कर रही है, दिल्ली पुलिस के पास जाओ, बहुत दिक्कत है तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जाओ, हाई कोर्ट में जाओ, हमारे पास आने की जरूरत नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट का रास्ता इन्होंने बंद कर लिया। दिल्ली पुलिस अपनी जांच कर रही है और आज इस समय संडे को मैं लगभग दिन में शाम को चार बजे ये वीडियो बना रहा हूं और आज तक दिल्ली पुलिस ने ब्रजभूषण शरण सिंह जी और विनोद तोमर, जो कि दो, दो सो कॉल्ड एक्यूज्ड है, उनको 41 का नोटिस तक नहीं भेजा। 41 का नोटिस वो होता है कि जब किसी के खिलाफ कोई कंप्लेंट प्राप्त होती है, कोई एफआईआर दर्ज होती है, तो उसकी विवेचना, जांच, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, पूछताछ करने के लिए, लोगों का बयान लेने के लिए, कोई जानकारी लेने के लिए पुलिस किसी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को, वो गवाह हो सकता है, वो एक्यूज्ड हो सकता है, वो कंप्लेनेंट हो सकता है, अपने पास बुलाती है। उसको कहते हैं सीआरपीसी के सेक्शन 41 का समन, नोटिस।
वो नोटिस दे के बाकायदा सर्व करके व्यक्ति को बुलाया जाता है कि आपके खिलाफ या फलाने फलाने मुकदमे में, फलाने फलाने एफआईआर में आपके सहयोग की जरूरत है, आपके बयान की जरूरत है, आपसे कुछ जानकारी लेनी है, आप कृपया इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन कीजिए। तो साहब इसको कहते हैं 41 का नोटिस, 41। वो नोटिस तक आज 10 दिन, 14 दिन पहले तो कंप्लेंट दी थी पहलवानों ने, और सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंशन पे 10 दिन पहले एफआईआर होती थी, 10 दिन के बाद भी अब तक 41 का नोटिस दिल्ली पुलिस ने सो कॉल्ड एक्यूज्ड को सर्व नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि साहब उसको कंप्लेंट में कोई सब्सटेंस नहीं दिख रहा है। कल एक समाचार आया कि सातों एक्यूज्ड जिन महिला पहलवानों ने कंप्लेंट की थी, सॉरी एक्यूज्ड नहीं, सॉरी कंप्लेनेंट्स, सातों कंप्लेनेंट्स ने बयान दर्ज करा दिए हैं। अब दो किस्म के बयान होते हैं इन्वेस्टिगेशन में, एक जो कि पुलिस को दिया जाता है वो उसको 161 का बयान बोलते हैं, और एक जो कि मजिस्ट्रेट के सामने दर्ज किया जाता है उसको 164 का बयान देते हैं। तो 161 के बयान तो सबने दे दिए हैं, और किसी भी एक्यूज्ड को हमारे साथ कब क्या हुआ यह याद ही नहीं है। किसी भी एक्यू-, सॉरी एक्यूज्ड बार बार मेरे मुंह से निकल रहा है, किसी भी कंप्लेनेंट को यह याद नहीं है कि ब्रजभूषण सिंह ने उनके साथ जो कुछ किया वो किस तारीख को किया। मतलब कंप्लेनेंट को कुछ याद ही नहीं है। पर आप न्यू करो ये मामला कुछ याद नहीं, हमें कुछ पता ही नहीं है, पर आप तो फांसी पे लटका दो जी एक्यूज्ड को। ऐसे कुछ होता है क्या? तो सब दिल्ली पुलिस भी समझ रही है कि जब कंप्लेंट में कोई सब्सटेंस ही नहीं है, जब कोई प्रूफ ही नहीं है, एक्यूज्ड को कुछ याद, सॉरी कंप्लेनेंट को कुछ याद ही नहीं है, उसको यह तक याद नहीं है कि उसके साथ यह घटना कब हुई थी, तो फिर किस आधार पे वो एक्यूज्ड को पकड़ के जेल में बंद कर दे भाई? तो ये तो है इन्वेस्टिगेशन की हालत। ऊपर से पहलवान जी लोगों ने ये बीड़ा ठा लिया कि जब तक जेल नहीं जाएगा जब तक जंतर मंतर से उठेंगे नहीं। तो भाई जंतर मंतर जेल तो वो मन ही शाला गया, वो जाएगा ही नहीं, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन में ही पुलिस इतना टाइम ले रही है। तो आज साहब एक खबर आई कि किसान, यूपी के किसान भी पहलवानों का समर्थन करेंगे और दिल्ली की तरफ कूच करेंगे 16 तारीख न। आज 7 हुई है, मतलब अभी 10 दिन तक पहलवान जी लोगों को जंतर मंतर पे ऐसे ही सूखना है। ये बीच में होटल में चले जाया करते थे, इन होटल ले लिए थे, 5 स्टार होटल बुक कराए थे धरना जीवियों के लिए, जो लोग फंडिंग कर रहे हैं ना, जिनके जिनके द्वारा ये प्रायोजित है धरना आंदोलन, उन्होंने क्राउन प्लाजा नामक एक 5 स्टार होटल में रूम बुक कराए थे। पर खोजी पत्रकार और मारे किसी ने इनके पीछे पीछे उस होटल में पहुंच गए और इनके वहां होटल में नाश्ता करते की फोटोग्राफ वायरल कर दी। तो अब ये बेचारे होटल भी नहीं जा पा रहे, क्योंकि पब्लिक के सामने रोने के लिए तो जंतर मंतर है और नहाने धोने खाने पीने सोने के लिए 5 स्टार होटल ये तो नहीं चलता ना जी। धरना दे रहे हो, पिछले 14 दिन से दे रहे हो, तो धरना तो फिर जंतर मंतर पे दो ना, 5 स्टार होटलों में धरने थोड़ी ना होते हैं। तो अब ये बेचारे होटलों में भी नहीं जा पा रहे, तो रात जंतर मंतर पे काटनी पड़ रही होगी। तो अब रात में जंतर मंतर पे मच्छर भी है। ये तो अब तक पिछले 10 दिन तो चलो भगवान की दया से मौसम बहुत सुहावना था, ठंडा था, और भाई अब तो गर्मी पड़ने लग गई। आज का टेम्परेचर 39-40 के धीरे धीरे टच कर रहा है और आने वाला हफ्ता तो भाई साहब 44-45 डिग्री बता रहा है। 45, 44, 42 डिग्री में ना, 42 डिग्री में तो मक्की के दाने रख दो ना धूप में, तो वो भी फूल के पॉपकॉर्न बन जाता है। तो पहलवान जी लोगों का पॉपकॉर्न बन जाएगा। इतनी गर्मी आ रही है आगे। और किसान यूनियन आओ तो की समर्थन देने, पर 16 तारीख ना होगी, बस 10 दिन पड़े हैं। तो किसान यूनियन ने भी कह दी कि पहलवानों 10 दिन जरा उठा बैठे यहीं मारो जंतर मंतर पर। 4 लाख ट्रैक्टर आए कोनी, 25 लाख किसान आए कोनी, देखो शायद 16 तारीख ना आ जाए। तो पहलवानों के गले की फांस बन गया है ये अब ये धरना। अब इनको भागने की जगह नहीं मिल रही। अब ये कोशिश कर रहे हैं, ये पक्की मुझे पक्के समाचार हैं कि ये कोशिश कर रहे हैं कि यार किसी तरह ये धरना खत्म करा दो, नहीं तो मर जाएंगे भाई आड़ा। सरकार इनको घास डालने रही। खेल मंत्रालय ने, अनुराग ठाकुर ने एक बयान दे दिया कि ऐसा है जी, हमने जांच शुरू कर दी है, दिल्ली पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है, तो जांच में सहयोग कीजिए और थोड़ा सा धैर्य रखिए। तो भारत सरकार इनको जंतर मंतर पे मनाने नहीं आ रही, इनके वो तेल नहीं लगा रही कि प्लीज पहलवानों उठ जाओ, ना ना बैठे रहो। खाप पंचायतों ने इनको बोल दिया कि 16 तारीख को हम आएंगे, तब तक बैठे रहो। पहलवान कोई समर्थन में आया नहीं, क्योंकि पहलवानों को इनकी हकीकत सब पता है। पहलवान जानते हैं कि धरना किस लिए दिया जा रहा है।
तो इसलिए धरना बन गया गले की फांस। मैं एक कहानी सुनाता हूँ। एक बार याद है रामलीला मैदान में बाबा रामदेव ने वो एक योग शिविर लगाया था और कांग्रेस की सरकार थी सोनिया जी की। तो पहले तो सोनिया गांधी की सरकार और इनके मंत्री बड़ा इनको रिक्वेस्ट करते रहे बाबा जी को कि प्लीज मत बैठो मत बैठो। फिर इनने रात ने क्रैकडाउन किया और वहां से पीट पाट के भगा दिया। बाबा रामदेव जी वो महिला का वेश बना के किसी तरह वहां से भागे और वापस आ गए पतंजलि में। तो मैं उन दिनों पतंजलि में ना स्वयंसेवी होता था। तो बाबा जी ने धरना वहां लगा दिया और आमरण अनशन पे बैठ गए पतंजलि फेज वन में। तो भाई साहब ये जो अनशन धरने होते हैं ना, ये कहने की बात होती है, बहुत अच्छे लगते हैं, एक आध दिन ही अच्छे लगते हैं। और भूख हड़ताल आमरण अनशन तो एक दिन भी अच्छा नहीं लगता। क्यों? किसा आदमी हो, छह सात घंटे में पेट में आग लगने लगती है। तो बाबा जी बैठ गए, आठ घंटे में भूख लग आई, अगले दिन तोते उड़ गए, तीन चार दिनों में तो ये हालत हो गई कि मरेगा भाई बाबा, कत्ती मरने वाला हो गया था। तो फिर आडवाणी जी को लोगों ने रिक्वेस्ट करी, आडवाणी जी उन दिनों सक्रिय थे और मुख्यमंत्री थे अपने, कोई मुख्यमंत्री तो शायद वो थे, कांग्रेस की सरकार थी, पर अपने भाजपा के जो वहाँ मुख्य सीनियर नेता थे निशंक जी थे। निशंक जी को फोन आया, कह रहे भैया इस बाबे को जूस जांच पे आ गए, इसका किसी तरह अनशन खत्म कराओ नहीं मर जाएगा। तो भाई साहब ये धरने, ये अनशन, ये भूख हड़तालें करनी आसान नहीं है। एक आका, एक आध दिन तो हो सके है, एक आध घंटा। ये पिछले चौदह दिन से जंतर मंतर पे बैठना, सारा सारा दिन, सारी सारी रात, मक्खी मच्छर धूप, तो भाई साहब अब इनसे भाग्या नहीं जा रहा, अब इनको जंतर मंतर से भागने की जगह नहीं मिल रही। आखिर क्या क्या कह के भागे भाई? There should be a safe passage. तो अब ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कोई आके हमको किसी तरह सेफ पैसेज दे दे कि हम भी अपनी जान बचा के यहां से भाग सकें। तो इन्होंने क्या था, हमें पहले आ जाए तो इनको भरोसा किसी पे नहीं है, फेडरेशन पे भरोसा नहीं था, सरकार पे भरोसा नहीं था, अनुराग ठाकुर पे, फिर दिल्ली पुलिस पे भरोसा नहीं था, कोर्ट पे भरोसा नहीं था, अब तो सुप्रीम कोर्ट पे भी नहीं रहा। तो नहीं बोले हम तो खाप पे भरोसा करेंगे, जो हमारी खाप पंचायत कह देगी वो मानेंगे। खाप नहीं बोली हम आओ हैं आओ हैं, दिल्ली यूपी वाली बोली हम सोलह तारीख ना आओगे तब तक बैठे रहो।
तो सब अब इनको सेफ पैसेज की दरकार है कि कोई किसी तरह बहाने से बुला के पुचकार दे जिससे हम ये धरना खत्म कर दें। केंद्र सरकार तो इनको पुचकार नहीं रही और इनके अपना कुश्ती समाज, पहलवान समाज या खिलाड़ी समाज, वो भी ट्विटर ट्विटर खेल रहे हैं। कुश्ती समाज तो इनके धरने पर आया ही नहीं, इन तीन के अलावा चौथा कोई पहलवान आया ही नहीं। कुछ फुके कारतूस आए जिनकी कोई वैल्यू नहीं है, एक्टिव रेसलर एक भी को नहीं आया। इनके समर्थन में बोलने वाले कुल जमा एक दो अखाड़े थे, वो भी शुरू में एक दिन बोल के चुप हो गए। वो एक अजय मिर्चपुर नाम का कोच है, वो बोल रहा था, इनने एक मीटिंग करी थी वहां अशोक ढाका के अखाड़े में, उसके बाद कोई नहीं आया। हाँ, इनके खिलाफ बोलने वाले अब धीरे धीरे मुखर हो रहे हैं। वो नरेश कोच साहब है, नरेश दहिया जी, दिल्ली में उनका बहुत अच्छा खड़ा है, बहुत अच्छे इंटरनेशनल पहलवान उन्होंने निकाले। नरेश दहिया का बयान आया है बहुत अच्छा, उन्होंने इनकी धज्जियां उड़ाई हैं कि ये किस तरह पहलवानी का सत्यानाश कर रहे हैं। गुरु हनुमान अखाड़े की एक वीडियो मैंने देखी, पूरा गुरु हनुमान अखाड़े ने जम के इनकी आलोचना की है कि तुमको तो मलाई तुमने खा ली, तुमको तो गफ्फे मिल गए, तुम तो करोड़पति हो गए, तुमको तो द्रोणाचार्य, अर्जुन अवार्ड, भीम पुरस्कार, या पुरस्कार, वह पुरस्कार और करोड़ों की राशियां और नौकरियां मिल गईं, इन छोटे छोटे बेचारे बच्चों का सत्यानाश क्यों कर रहे हो? अरे जो तुमको मिलना था वो तो मिल चुका, तुम हमारा फ्यूचर क्यों बर्बाद कर रहे हो? वो गुरु हनुमान अखाड़े में, और भी गुरु हनुमान अखाड़ा जो है आपकी आलोचना कर रहा है, पहलवान जी लोगों ने वो वीडियो देख लिए होंगे। तो साहब वही बात है कि अब इनको भागने की जगह नहीं मिल रही, they want a safe passage. इनको आशा थी कि खाप पंचायत शायद हमें बचा ले, बोले बैठे रहो सोलह तारीख ना होंगे, अभी चार लाख ट्रैक्टरों में हम तेल भरवा रहे हैं। तो साहब हम भी देखते हैं कितने दिन बैठेंगे, पर अब कहानी खत्म है। क्यों? क्योंकि समाज से समर्थन नहीं मिला, खुद अपने समाज से समर्थन नहीं मिला और समाज में पोल खुल चुकी है। तो भाई साहब पता है गलती क्या हुई इनसे? देखिए, रिटायरमेंट लेने की ना, इज्जत से रिटायरमेंट लेने की का एक मौका होता है, एक उम्र होती है। जो समझदार खिलाड़ी होता है ना, जो या जो भी समझदार व्यक्ति होता है, वो अपने करियर के पीक पे जो उसकी पीक परफॉर्मेंस होती है, जो सबसे एक बड़ी उपलब्धि के बाद वहीं पे अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर देता है। फिर उसको लोग स्टेडियम कंधे पे बिठा के स्टेडियम का चक्कर लगाते हैं, लोग उसकी याद, उसको याद कर करके रोते हैं। एक तरफ जनता रो रही होती है, एक तरफ साथ के खिलाड़ी रो रहे होते हैं। इवन जो राइवल टीम्स होती हैं ना, जो दुश्मन टीमें होती हैं, दुश्मन तो नहीं, प्रतिद्वंदी टीमें, वो भी खड़े होकर तालियां बजाती हैं। इसको कहते हैं रिटायरमेंट। और एक होता है जिसको पब्लिक, जिसको सेलेक्टर, जिसको साथ के खिलाड़ी जूते मार के भगाते हैं। तो तब इज्जत से रिटायरमेंट ले लेनी थी विनेश फोगाट जी, साक्षी पूनिया जी, साक्षी मलिक जी और बजरंग पूनिया जी, इज्जत से रिटायरमेंट का समय आ गया था। ये छीछा लेदर खरा के, जूते खा के, इनको जूते मारने की नौबत आ गई थी साई सेंटर बालगढ़ में, जब ये अपना लड़कियों का कैंप लखनऊ में लगवाने के लिए जब लखनऊ शिफ्ट करने की प्लानिंग बनाई थी ना बजरंग पूनिया एंड साई सेंटर ने कि भाई ग्रीको वालों को लखनऊ भेज देते हैं, तो पूरी ग्रीको रोमन और फ्री स्टाइल की wrestling टीम मेंस की बजरंग पूनिया को बालगढ़ में जूतों से पीटने के लिए तैयार हो गई थी। तो भाई पहलवान जी, आपका रिटायरमेंट तो अब जूतों से पिट के होगा और ये पहलवान पीटेंगे तना। इज्जत से रिटायर होने का मौका आपको मिला था, आपने वो खो दिया। पहलवानी तो आपकी जितनी होनी थी हो ली। अब देखते हैं कैसे इस धरने से आप जान बचा के छूटते हैं। इस और वैसे मैं ना पिछले आपने देखा होगा तीन चार दिन से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई। मैंने फेसबुक पे बहुत सक्रिय हूँ, इनकी पोल खोल अभियान आजकल फेसबुक पे चल रहा है। मेरी Facebook Id है अजीत सिंह के नाम से, इसी तरह भगवे बाणे में वहाँ पर भी मेरी फोटो लगी है। कोशिश करूँगा फेसबुक का अपना लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आप मेरे को फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पे भी मैं इनका, इनका पोल खोल अभियान इससे भी ज्यादा निर्मम तरीके से चला रहा हूं। यहां तो फिर भी बहुत शालीनता से बोलता हूं, मेरा असली रूप देखना तो फेसबुक पे देखो, इनकी असली तो मैंने क्लास ले रखी है फेसबुक पे। तो ब-, इस धरने पे तो अपनी निगाह बनी हुई है जी, हम ऐसे ही अपडेट देते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much. बहुत जल्दी अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं, thank you.